हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल पे। दोस्तों, कैसे एक फ़ोटो ने मालदीव्स को बर्बादी की ओर ढकेल दिया है। लास्ट ईयर तक बहुत सारे tourist अपनी छुट्टियाँ मनाने मालदीव्स जाया करते थे, बट अब सब उल्टा हो गया है। अब वही tourist Lakshadweep जा रहे हैं और बायकॉट मालदीव्स का ट्रेंड चल रहा है। तो अभी फ़िलहाल में देखेंगे तो मालदीव्स की बहुत सारी फ़्लाइट्स कैंसिल हो चुकी है, जिसकी वजह से मालदीव्स को आर्थिक नुकसान हो रहा है। tourist अब मालदीव्स के बदले lakshadweep जा रहे हैं और अपनी छुट्टियां मना रहे हैं। यहाँ पर बहुत सारे tourist हैं जिनको मालूम नहीं है कि lakshadweep कैसे जाएं और कहाँ कहाँ पर घूमें। तो आज के इस video में हम आपको बताएंगे कि lakshadweep कैसे जाएं और कहाँ कहाँ पर घूमें। तो चलिए इस video को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, lakshadweep जाने के लिए आप अपने सिटी से बाय ट्रेन या फिर बाय फ्लाइट केरला के कोचिन में आपको आना होगा। उसके बाद कोचिन आने के बाद आपको कोचिन से lakshadweep जाने के लिए दो ऑप्शंस रहते हैं आपके पास। आप lakshadweep बाई फ्लाइट से जा सकते हैं या फिर बाई शिप जा सकते हैं। दोस्तों, आपको बता दें, lakshadweep जाने के लिए आपके पास एंट्री परमिट होना चाहिए। बिना एंट्री परमिट के आप lakshadweep नहीं जा सकते हैं। अगर आप फ़्लाइट से lakshadweep जाते हैं तो कोचिन से आपको फ़्लाइट मिलेगी और ये फ़्लाइट आपको अगट्टी आइलैंड पे लेके जाएगी, जो कि लगभग डेढ़ घंटे का टाइम लगेगा फ़्लाइट से। lakshadweep में फ़िलहाल एक ही एयरपोर्ट है, वो अगट्टी आइलैंड पर है। अगट्टी एयरपोर्ट पर उतरने के बाद आपका एंट्री परमिट चेक किया जाता है। अगर आपको शिप से जाना है तो उसके लिए आप इसका टिकट ऑनलाइन बुक कर सकते हैं। इसका वेबसाइट है W W W dot L A K P O R T dot U T I dot G O V dot in. इस वेबसाइट पर जाके आप शिप का शेड्यूल चेक कर सकते हैं और टिकट उसी हिसाब से बुक कर सकते हैं। फ़िलहाल में शिप रोज़ नहीं चलती है, इसका आप शेड्यूल चेक करें और उसके हिसाब से ही अपना प्लान बनाएं। अलग-अलग आइलैंड पर जाने के लिए अलग-अलग शिप चलती है। शिप में अलग-अलग क्लास के सीट्स होते हैं, आप अपने बजट के हिसाब से बुक कर सकते हैं। बताए गए वेबसाइट पर जाने के बाद आपको पूरा डिटेल्स मिल जाएगा, तो एक बार ज़रूर विजिट करें वेबसाइट पर। lakshadweep घूमने के लिए आप 4 से 5 दिन का ट्रैवल प्लान ज़रूर बनाएं। अब आप शिप से या फ्लाइट से कोचिन से अगाटी आइलैंड पे पहुंच गए हैं। वहां पे पहुंचने के बाद दोपहर में आप अपने होटल में चेक इन करें। होटल में चेक इन करने के बाद खाना खाएं, थोड़े रिफ्रेशमेंट लें और आराम करें, क्योंकि ट्रैवल थोड़ा हेक्टिक हो जाता है। फिर शाम को स्नैक्स करने के बाद आप बीच पर जाएं और बीच पर घूमें फिरें और वहाँ के नज़ारों का आनंद उठाएं। फिर नेक्स्ट डे डे 2 में आप अगाटी में वाटर बोट स्पोर्ट्स एक्टिविटी कर सकते हैं। Then फिर आप स्कूबा डाइविंग, स्नॉर्कलिंग कर सकते हैं और फिर ग्लास बॉटम बोट की राइड भी ले सकते हैं और अगाटी आइलैंड को एक्सप्लोर करें।
और अगाटी आइलैंड को अच्छे से एक्सप्लोर करना है तो आप स्कूटर भी रेंट पर लेके अगाटी को अच्छे से एक्सप्लोर कर सकते हैं। यहाँ पर आपको स्कूटर भी रेंट पर मिल जाता है। फिर शाम के टाइम पे आप कालपट्टी आइलैंड पर विज़िट कर सकते हैं बोट से और वहाँ पे समुद्री जीव को देख सकते हैं। Lakshadweep में अगाटी आइलैंड बेस्ट माना जाता है टूरिस्टों के लिए। बहुत सारे टूरिस्ट अगत्ती आइलैंड पर जाते हैं। फिर तीसरे दिन आप अगाटी से बंगाराम आइलैंड पर जाएं। ये गवर्नमेंट की आइलैंड है और यहाँ ये स्पेशली टूरिस्टों के लिए ही बनाया गया है। Lakshadweep में आपको कहीं पर भी अल्कोहल नहीं मिलेगा, सिर्फ बंगाराम में ही मिलेगा। अगर आपको अल्कोहल कंज्यूम करना है तो आप बंगाराम में कर सकते हैं। बंगाराम में जाने के बाद वहाँ पे आप अपने रिसोर्ट में जाएं, वहाँ पे एंट्री करें, बीच पर घूमें फिरे, पूरा उसको एक्सप्लोर करें, खाना खाएं और अपना टाइम बिताएं वहीं पर। शाम के टाइम में समुद्र में जाएं और वहाँ का आनंद उठाएं। ठंडी ठंडी हवा आती है, आपका माइंड एकदम फ्रेश कर देता है, सालों की थकान दूर हो जाती है शाम के टाइम पे। ये तो तीन दिन का प्लान हो गया है, आप कहाँ कहाँ जाएंगे और क्या क्या देखेंगे। उसके बाद चौथे दिन आप अगाटी पर वापस आ जाएं और वहाँ से अपनी फ़्लाइट या शिप लेकर कोचिन आ जाएं। कोचिन में आने के बाद आपका ट्रिप यहीं पर ख़त्म हो जाता है और आप अपने घर पर जाएं फ़्लाइट या ट्रेन से, जैसा आपने बुकिंग किया है। दोस्तों आपको बता दें कि अगर आपको शिप से घूमना है तो गवर्नमेंट का एक पैकेज है, समुद्रम पैकेज। ये स्टार्ट्स होता है कोचिन से। इसमें तीन आइलैंड घुमाया जाता है। ये चार से पाँच दिन का पैकेज होता है। इसमें आपको दिन में आइलैंड्स पर घुमाया जाएगा और रात के टाइम पे शिप में ही आपको बिताना पड़ेगा। दिन में आइलैंड्स पर जाकर आप sight seeing करें, स्कूबा डाइविंग करें और एंजॉय करें। उसके बाद शाम को आपको रिटर्न शिप में आना है और अपना रात वहीं पर बिताना है। ये समुद्रम का जो पैकेज है आपको ऑनलाइन मिल जाएगा। इसके वेबसाइट पर जाकर आप ये बुक कर सकते हैं। दोस्तों Lakshadweep जाने के लिए सबसे बेस्ट रहेगा कि आप टूर पैकेज लें। बहुत सारे ट्रैवल एजेंसीज हैं जो कि Lakshadweep के लिए टूर पैकेजेस दे रही है। इसमें आपको कोई भी परेशानी नहीं होगी, आपको एंट्री परमिट निकालने के लिए कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा, सब ट्रैवल एजेंसी करके दे देगी। ट्रैवल एजेंसी के थ्रू जाएंगे तो आप Lakshadweep को अच्छे से एक्सप्लोर कर पाएंगे। वैसे देखें तो Lakshadweep में और भी बहुत सारे आइलैंड हैं जहां पर tourist जाते हैं, जैसे कि कारावती हो गया, मिनिकॉय हो गया, एंड्रोट आइलैंड हो गया, अंद्रेती आइलैंड हो गया, अमिनी आइलैंड हो गया, कदमत आइलैंड हो गया, मरेन म्यूज़ियम हो गया। ये सारे आइलैंड पे भी जाके आप घूम सकते हैं, बट ये सारे जगह पे जाने के लिए आपको टाइम लगेगा, चार पाँच दिन में ये सब नहीं हो पाएगा।
बात करें दोस्तों खर्चे की, तो इस ट्रिप का एक पर्सन का खर्चा लगभग बत्तीस से पैंतीस हज़ार होगा और जो टूर पैकेजेस रहते हैं वो भी इसी हिसाब से ही रहते हैं। वो पैंतीस हज़ार के भी हैं, चालीस हज़ार के भी हैं, पचास हज़ार के भी हैं, तो आप अपने बजट के हिसाब से पैकेज सेलेक्ट कर सकते हैं। तो दोस्तों ये था lakshadweep का tour plan. इस हिसाब से आप अपना tour plan कर सकते हैं और lakshadweep island को एक्सप्लोर कर सकते हैं। बहुत सारे tourist maldives के बदले lakshadweep जा रहे हैं। तो कैसी लगी ये जानकारी आप हमें कमेंट में ज़रूर बताएं। क्या आप फ्यूचर में lakshadweep जाना चाहेंगे और जाना चाहेंगे तो कैसे जाना चाहेंगे वो आप हमें कमेंट में ज़रूर लिखें। या फिर आप कभी एक lakshadweep गए हैं और गए हैं तो आपका टूर कैसा रहा वो भी आप हमें कमेंट में ज़रूर लिखें। तो इस video को यहीं पे समाप्त करते हैं। अगर आप नए हैं हमारे चैनल पे तो चैनल को जरूर subscribe करें, video को share और like करें। तो मिलते हैं हम आपसे अपने अगले नए video में। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद।